लेटिस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें नाशनल बस और साथ ही दबाएं बेलाइक इट की तरह चल रही थी वालमिकी समाज के लीडर समय सिंग ने कहा कि वो स्प्रीम कोर्ट के बदलेवे फैसले के खिलाव परदर्शन कर रहे हैं सरकार ने मीडिया को रोपके रखा है ताकि हमारी आवाज न उट सके लेकिन हम हमारे हितों की रक्षा करने के लिए शांत बंद है जैसे कि हमारे सभी नितागनों से हमें इंटरनेट पर पता लगा है लेकिन भारत सरकार ने मीडिया को कंट्रोल करके रखा हुआ है सेंसर किया हुआ हमारे आवाज को उठने नहीं दे लागा हमारी आवाज को दबा के रखा हुआ है और उसके लेकिन हमारा समाज इक यह कहाता है अपई दोद जो के जो समाज़ने को पिलिया है जिससे आज हम एक प्लिट फर हुड़े हैं और हमारे जो समयदान में कोई भी चेड़ चाड़ करेगा उस वो चेड़ चाड़ बरदास नहीं की जाएगी किसी किमत पर बरदास नहीं की जाएगी अभी तो इन्होंने हमारे लिए इतनी थोड़ी सी बात की है अगर आगे इन्होंने कोई हमारे समयदान में कोई किसी परकार का भी कोई छेड़ चार करने की कोशिस की और उसमें कोई बदलाव करने की कोशिस की और अपने समाज के चाहे वो भी से का समाज भी हो अगर उसके हितों के रक्षा नहीं होगी अगर उनके हितों पर हमला होगा तो यहां पर जो सुडूल कार्च का समाज है भारत वर्स का वो एक मज़ पर आ जाएगा और एक मज़ पर आ करके हम उस लड़ाई को लड़ेंगे जो बाबा साब ने हमें अपना अधिकार दिया है उस अधिकार को बचाने के लिए बाबा साब के सम्मान को बचाने के लिए बाबा साब के सम्मान में हम हर तरह का संगर्स करेंगे सांती पीरे रूप ढंग से करेंग और कानून के दैरे में रहके करेंगे, हम कोई ऐसा काम नहीं करेंगे, जैसे कि हम सब्बे ना हो, हम सब्बे तरीके से, अच्छे तरीके से, सूजवान तरीके से, हम अपने हितों की रक्षा करेंगे, जैसे बाबा साब ने भी बहुत बड़े पेमाने पर ऐसा संगर्श किया तो हम बाबा साब की प्रेड़ना से आज हम इस मकाम पर पहुचे हैं कि हमें भी संगर्ष करने का तरीका आ गया बाबा साब जी हमें बता करें गए हैं वही वाल्बी की समाज के युवा परदान लवकुमार की अगवाई में ऐसी बिरादरी की तरफ से इकठे होकर नारेबाजी की गई और सेक्टर 20 से लेकर ट्रीब्यून चोप की तरफ चुलूस की शकल में प्रोटेस्ट मार्च निकाला गया तथा जमकर नारेबाजी की गई चंडिगड पुलिस की तरफ से भी इस बंद को देखते हुए खास इंतजाम किये गए थे नाशनल बस के लिए बलविंदर आर्या की रिपोर्ट नाशनल बस पर लेटिस्ट न्यूस और एंटेटेन्मेंट वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें लाइक करें गमेंट करें और शेर करें थांक्स फो वाचिंग